हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर का बहुत ज़्यादा टेस्टी एकदम क्रिस्पी चटपटा नाश्ता। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम लेंगे सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल। और मैंने यहाँ पर ले ली है ये तीन कटी हुई हरी मिर्च, जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया है, इनको डाल देंगे। मैं यहाँ पर इसमें हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि हम इस नाश्ते में लाल मिर्च का यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए हरी मिर्च थोड़ी ज़्यादा डालेंगे इसमें। और एक अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है, और पाँच से छः मैंने यहाँ पर लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको भी डाल देंगे। अब हम जार का ढक्कन बंद कर देते हैं और इसका हम एक पेस्ट जैसा बना के तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर इस तरह का एक पेस्ट बना लिया है इसका। अब मैंने यहाँ पर ले लिए है ये एक कटोरी मटर के दाने। मैंने यहाँ पर ये फ्रेश मटर का यूज़ किया है क्योंकि इस टाइम काफ़ी सीज़न में अवेलेबल है ये। तो मटर को डाल देंगे। मटर को हम बाद में इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि मटर का हमें पेस्ट नहीं बनाना है, इसको हमें सिर्फ दरदरा सा कूट क्रश जैसा करना है, यानी कि थोड़े बहुत दाने रहने चाहिए और थोड़ा बहुत ये क्रश होना चाहिए, बिल्कुल इस तरह का हमें इसको करना है। तो इसको भी कर लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर ये मटर का भी इस तरह से पेस्ट जैसा बना लिया है। कुछ इसमें मटर साबुत हैं और कुछ इस तरह से पेस्ट जैसा बन गया है। तो अभी हम इसको साइड से रख लेते हैं। अब हम ले लेते हैं यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हम डालेंगे यहाँ पर ये आधा कप दही। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। आप इसका मेजरमेंट करने के लिए कोई भी कप या गिलास या कटोरी कोई भी सेट कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है। मैं यहाँ पर इस तरह की कटोरी से सारा मेजरमेंट करूँगी। और अब हम इसमें डालेंगे ये आधा चम्मच नमक और एक तिहाई चम्मच हम इसमें ये जीरा डाल देते हैं। इनको भी थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर ले ली है ये एक कटोरी मैदा। जिस कटोरी से मैंने दही लिया है उसी से मैंने यहाँ पर ये एक कटोरी मैदा ले ली है, इसको डाल देंगे। इसको भी इसमें थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। और साथ ही साथ हम इसमें डाल देते हैं ये दो छोटा चम्मच चावल का आटा। इससे कि जो हमारे पकौड़े हैं बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच सूजी भी ऐड कर सकते हैं। आठ से दस मैंने यहाँ पर ले लिए हैं करी पत्ते, इनको डाल देंगे। अब हमने जो आप यहाँ पर लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का और मटर का जो पेस्ट बनाया है उसको डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाना चाहते हैं या आप इसमें नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी सी हम डाल देंगे ये फ्रेश कटी हुई धनिया की पत्तियाँ। तो अब हम ये सभी चीज़ों को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। तो सारी चीज़ों को मैंने मिला दिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी। तो मैंने उसी कटोरी के हिसाब से इसमें एक कटोरी पानी ले लिया है। जितना हमें ज़रूरत लगेगी उतना पानी हम इसमें यूज कर लेंगे। और अच्छे से हम इसका एक थोड़ा सा थिक बैटर बना के तैयार करेंगे। इसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए।
तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर ये बैटर बना के तैयार कर लिया है। मैंने टोटल एक कप पानी लिया था, जिसमें से भी थोड़ा सा पानी इसमें बच गया है। और ये देखिए, बैटर हमें बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी का बनाना है, हल्का सा फ्लोइंग, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा बिल्कुल रनिंग नहीं करेंगे, इस तरह से थोड़ा सा थिक रखना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से, जैसे कि हम हाथों से पकौड़े जब डालें तो वो अच्छे से डल जाएँ। अब हम उसमें डालेंगे ये वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा। बहुत ही थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालेंगे, इससे कि हमारे जो पकौड़े हैं एकदम फ्लफी और फूले हुए बनेंगे। इसको भी अच्छे से मिला देते हैं इसमें। तो अच्छे से देखिए बेकिंग सोडा को मैंने मिक्स कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे, इसको हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे। तो अब हम इसको रेस्ट करने के लिए रख देते हैं लगभग दस मिनट के लिए, जब तक हम इसके लिए एक चटनी बना के तैयार करेंगे। अब हम लेंगे इस तरह का एक मिक्सी का जार और मैंने यहाँ पर ले लिए हैं थोड़ी सी फ्रेश धनिए की पत्तियाँ, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ये पुदीने की पत्तियाँ ले लिए हैं फ्रेश। देखिए बिल्कुल फ्रेश है। अगर आपके पास पुदीने की पत्तियाँ नहीं हैं तो आप इन इनके बना भी बना सकते हैं अकेली धनिए की पत्तियों से। चार मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं, हरी मिर्चों को मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। एक अदरक का टुकड़ा लिया है जिसको मैंने इस तरह से टुकड़ा में काट लिया है। चार से पाँच लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको भी मैंने इस तरह से काट लिया है। सारी चीज़ों को मैंने इसमें डाल दिया है मिक्सी के जार में। आधे चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ जीरा और आधे चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक। अब मैं यहाँ पर डालूँगी इसमें से ये चार चम्मच दही। इसमें चार चम्मच दही डालना है, थोड़ा सा खट्टा दही डालेंगे, यानी कि बिल्कुल फ्रेश दही नहीं डालना है। तो मैंने यहाँ पर ये चार चम्मच दही इसमें डाल दिया है। इससे क्या होता है कि एक तो चटनी हमारी अच्छी बन जाती है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, और इससे काफ़ी अच्छे से खटास भी आ जाती है इसमें, बहुत ही बढ़िया। अब हम जार का ढक्कन बंद कर देते हैं। अच्छे से हम इसका एक फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से मैंने इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी की हमारी बिल्कुल मार्केट की जैसी चटनी बन के तैयार हो गई है। ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी की बनी है ये। अब हम ये सारी चटनी को इस तरह के एक बाउल में निकाल देते हैं। तो चटनी हमारी हो गई है तैयार। अब हम इसके लिए पकौड़े बना लेते हैं। तो ये बैटर को रखे हुए भी यहाँ पर लगभग दस मिनट हो चुके हैं और बैटर भी काफ़ी अच्छे से फूल गया है, एकदम बढ़िया सा फ्लफी बन रहा है बैटर। अब हम चलते हैं गैस की तरफ, इनको फ्राई कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर रख दिया है गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें से अच्छी हीट आ रही है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने बैटर बनाया है ना उसमें से हम थोड़ा थोड़ा सा बैटर लेंगे इस तरह से हाथों में, इस तरह से, और हम ये पकौड़े डालते जाएंगे।
पकौड़े आप अपने हिसाब से थोड़े से छोटे भी बना सकते हैं, थोड़े थोड़े से बड़े भी बना सकते हैं। तो मैंने सारे पकौड़े डाल दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको पहले नीचे से सेकने देते हैं, उसके बाद ही हमें इनको पलटना है। ठंडा ठंडा बिल्कुल भी ना पलटें, जैसे कि डालते ही ना पलटे, नहीं तो टूट भी सकते हैं। पहले सेकने देते हैं, उसके बाद पलटेंगे। तो ये देखिए, बोंडा नीचे से सेक चुके हैं, अब हम इनको पलटेंगे। ये देखिए कितने फूले फूले बने हैं। आप देख सकते हैं कि एकदम से बढ़िया, एकदम गोल गोल बने हैं गुब्बारे के जैसे। क्योंकि जो हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है ना, उसकी वजह से काफ़ी एकदम फूले हुए बनते हैं, बहुत ही सॉफ्ट भी बनते हैं। तो इसी तरह से हमें इनको दोनों साइड से एकदम गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेकना है। गैस फ्लेम को मीडियम रखना है, पहले ही बताया मैंने आपको, गैस फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है। तो ये देखिए, एकदम से गोल्डन क्रिस्पी हो चुके हैं, दोनों साइड से बहुत ही करारे करारे लग रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इनको हम बहुत ज़्यादा नहीं जलाएँगे, अब हम इनको इसमें से निकाल देते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया बने एकदम फूले हुए। देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी हैं। अब हम इनको एक टिश्यू पेपर पर निकाल देते हैं, जिससे कि इनका स्टॉल इसमें से निकल जाएगा। तो इसी तरह से हम बाकी के बचे हुए पकौड़ों को भी सेक लेंगे। तो ये देखिए, ये भी नीचे से सेक चुके हैं, अब हम इनको भी पलट देते हैं। तो इसी तरह से हम इनको भी दोनों साइड से एकदम गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेकेंगे। तो ये देखिए, ये पकौड़े भी काफ़ी अच्छे से एकदम गोल्डन क्रिस्पी हो गए हैं। अब हम इनको भी इसमें से निकाल देते हैं। काफ़ी फूले फूले पकौड़े बने हैं। तो ये लीजिए, हमारे गर्मा गर्म बोंडा सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हैं। ये देखिए, तो मैं इनको सर्व कर रही हूँ टमाटो सॉस के साथ। साथ ही साथ जो मैंने अभी चटनी बनाई है उसके साथ इसको सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको नारियल की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, मूंगफली की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आप कोई भी चटनी के साथ इसको गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो अब मैं आपको इनको तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए, तोड़ने से आपको पता चल रहा हो कि अंदर से एकदम फ्लफी बने हुए हैं। देखिए बहुत ज़्यादा फ्लफी हैं और बहुत ज़्यादा करारे हैं। देखिए तोड़ने से ही अंदाज़ा लग रहा होगा आपको कितने ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम फूले हुए बने हैं। तो आप इनको हरी चटनी के साथ या फिर इनको टमाटो सॉस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। I hope आपको मेरी रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।